हेलो दोस्तों, मेरा नाम है विकास और स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल पर। आज हम जानेंगे कि अगर आपके पास भी किसी भी कंपनी का लैपटॉप है, जैसे कि डेल या एचपी या लेनोवो, तो उसमें हम रिफ़्रेश कैसे करें। यहाँ पे हम रिफ़्रेश कर सकते हैं, आप देख सकते हैं। तो हमने ये कैसे किया है आज की इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं। तरीका सिंपल है, यहाँ पे मैं आपको दो नहीं बल्कि तीन तरीके बताऊंगा, क्योंकि तीन तरीके होते ही हैं लैपटॉप में भी, कंप्यूटर में भी। देखिए, सबसे पहला तरीका है, आप स्क्रीन पे अपना कर्सर लेके आइए कहीं खाली जगह पे। इसके बाद आपको यहाँ पे अपने कीबोर्ड पे ध्यान देना है। यहाँ पे आपको टच पैड मिलेगा, इस पे ये वाला है लेफ्ट क्लिक, ये वाला है राइट क्लिक। इसे आप एक बार प्रेस करेंगे तो यहाँ पे ये वाला ऑप्शन आ जाएगा, यहाँ पे आपको मिल जाएगा रिफ्रेश। इस पे क्लिक कर दीजिए टच पैड से और ये हो जाएगा। ये तो हो गया पहला तरीका। अब मैं आपको बताता हूँ दूसरा तरीका। दूसरे तरीके में आपको यहाँ पे अपने कीबोर्ड पे विंडो बटन दिखाई देगा, विंडो बटन दबाए रखिए। यहाँ पे पहले स्क्रीन पे आ जाइएगा, विंडो बटन दबाए रखिए, इसे छोड़िए मत, और यहाँ प्रेस करें आप डी, डी फोर ड्रैगन। यहाँ पे आप देख सकते हैं डी पे प्रेस करें, ये एक बार रिफ्रेश हो जाएगा। ये तो हो गया दूसरा तरीका। अब मैं आपको बताता हूँ तीसरा तरीका। तीसरा तरीका तभी काम करेगा जब आप एक बार पहला और दूसरा तरीका इस्तेमाल कर लोगे, तभी तीसरा तरीका इस्तेमाल कर सकते हो। तीसरे तरीके में ये जल्दी जल्दी हो जाएगा। यहाँ पे आपको मिलेगा एफ फाइव, एफ फाइव से आप करें और आप देख पा रहे होंगे यहाँ पे ये रिफ्रेश हो रहा है। ऐसे आप इसको इस्तेमाल करिए और वीडियो पसंद आई है वीडियो को लाइक ज़रूर करिए।